नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सुभापंडे और आप सभी का स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल पर आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आपके अगर जो फैस्बुक आइडी है उसे आप बंद कैसे करें कुछ लोग होते हैं कि जिनके पास दो आइडी होती है या वह अपनी आइडी बंद करना चाहते हैं वह बंद कर सकते हैं तो आपको सिंपल आपको फैस्बुक में जाना है अब यहां से देख यह जो यहां पर बार बना हुआ है इसमें जाएंगे जो तीन डंडिया उसमें जाने के बाद आपको आउन एकांट सेटिंग में जाना है एकांट इसमें डिज है करता हूं इसपर क्लिक करने के बाद यह देखिए एकाउंत ट्युक्ति तुमक करता हूं और यह पर पस्वर्ड डालेंगे जो आई डि का पास्वर्ड होगा बास्वर्ड को पास्वर्ड हम डालेंगे कि देखिए मैंने यहां से यह पूछ रहा है कि आप किसलिए डिएक्टिवेट करना चाहते हैं आइडी को अपनी तो मैं इसमें लगा देता हूं कि आई है अनादर फैस्बूक एकाउंट ठीक है अब क्लिक करें कृंकि आपको नोटिफिकेशन नहीं चाहिए तो यहां कर देते हैं है तो कि एच्प्टिवेट municipalities फो गया का है अब को देखिए मैंने यहां से लोग-इन की है आप यहां से कर सकते हैं तब यहां से अन कर सकते हैं लेकिन यहां दिशन करना है उपनिया कभी नहीं खोलनी है तो उसके लिए आपको देखे, में id यहां पर ख़ोला हूं, आइडी यह वाली, देखे, id खुलेगी, यहां पर हमें अब क्या करना है, कि हमें जो हमारी id है, उसे में बिल्कुल delete कर दूँए, आप हमें वो id चाहिए ही नहीं, तो इसमें मैं गया, है कि यहां पर चाहें तो search का option है तो आप यहां से सर्च कर सकते हैं देखिए हमें search करना है delete facebook account permanently तो मैं यहां पर देखिए पहले से मैं ने search किया इसलिए यहां पर option है तो यह डिलीट account डिलीट facebook lived account तो यह पर देखिए यह छोल गया आप्टन तो यह लिंक है इसमें को यह लिंक देखिए माने क्लिक किया कि छिए उसपर क्लिक करने के बाद यह देखिए प्रीक खुल रहा है इसमें से भूब इतार कर दोगने हैं यह अपना लीक डिलीट करना है बंद करना है कभी उनना भी खूलophouse की इसलिए धोडिये खूल गया है पेस और यहां पर आप जाएंगे देखिए यह लिखा वे यह जो लिंक कड़ी है इस लिंक पर आप क्लिक करेंगे यह लिंक मैं ने description LINK में डाल दी है वहां से भी आप DIRECT से खोल सकते हैं तो यहां देखिए मैंने क्लिक किया इस पर अब इसमें एकाउंट डिलेशन देखिए आइडी खुलेगी इसमें हमें देखिए पासवर्ड माग रहा है कि आप पासवर्ड डालेंगे तो हमने पासवर्ड डालना है कि मैंने सम्मिट कर दिया पासवर्ड डालके अब यह हमारी आइडी डिलेट हो गए एकाउंट सक्सेस पुलेश अफ डिलेट साथ तो अब इसमें बता रहा है कि अगर आप 14 दिन के अंदर अपनी आइडी फिर से लॉग इन करते हैं तो आपकी आइडी लॉग इन हो जाएग बाद नहीं करते 14 दिन तक आप तो आपकी आइडी जो है वह ब्लॉक हो जाएगी वह बंद हो जाएगी वह आप फिर कभी नहीं खोल सकते आपको अगर खोलना तो दुबारा आइडी अपनी नहीं बना सकते हैं तो दोस्तों अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और कमेंट जरूर करें हो सके तो हमारा चैनल सब्सक्राइब भी कर लें